पावर स्टार pawan singh के टीम मेंबर Vishal Singh स्वर्गलोक से अचानक पृथ्वी लोक पर प्रकट होते हैं और प्रकट पृथ्वी लोक पे सीधा सीधे वो गुड़गामा के एक होटल में प्रकट होते हैं और अचानक वो देखते हैं कि एक अबला नारी की अस्मत लूटने वाली होती है और उसे लूटने वाला होता है Mahesh Pandey जैसा दरिंदा शख्स। जी हाँ, और उसी दरिंदे शख्स को वो पकड़कर वो वीडियो बनाते हैं और सोशल मीडिया पर वायरल करते हैं और उस अस्मत लूटने वाली लड़की को बचाते हैं और bhojpuri film इंडस्ट्री, जी हाँ, bhojpuri film इंडस्ट्री और भोजपुरी एल्बम इंडस्ट्री में मसीहा बनकर नजर आते हैं, यानी मसीहा बन जाते हैं और अपनी पूरी इज्जत की थू-थू करवाते हैं। जी हाँ, इत्तेफाक वर्ड एक ऐसा इत्तेफाक वर्ड है जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ Vishal Singh और उस अबला नारी यानी कि एक्ट्रेस के साथ है। जी हाँ, एक लड़के को बुलाया जाता है। चैट आप जब देखोगे तो साफ दिखता है कि किस तरीके से लड़के को भजन कीर्तन करने के लिए बुलाया जा रहा है। एक एक्ट्रेस को अगर कोई यूट्यूबर बोतका और बियर जैसे चीजों के लिए बोल रहा है तो क्या उस एक्ट्रेस का दिमाग समझ में नहीं आ रहा है कि वो लड़का क्या चाह रहा है? लड़के की ही बात करते हैं, लड़का क्या करना चाह रहा है, लड़की का साइको काम नहीं कर रहा है, समझ में नहीं आ रहा है कि क्या वो लड़का करना चाह रहा है। और इत्तेफाक, वाह, चैट से साफ दिख रहा है कि लड़के को बुलाया गया है और लड़की का सहारा लिया गया है। अगर लड़की ही भजन कीर्तन करने के लिए बुलाए तो लड़का भजन कीर्तन करने के लिए क्यों ना जाए? ये है ना, आप खुद, आप भी खुद सोच सकते हो कि भाई लड़की यदि कोई कह रही है कि आ जाओ चलो आज भजन कीर्तन करते हैं, तो भजन कीर्तन करने से पहले प्रोग्राम करते हैं, तो कोई भी सोचेगा कि चलो यार आज भजन कीर्तन कर लेते हैं। लड़की का सहारा लेकर आप लोगों ने pawan singh के टीम ने जिस तरीके से Mahesh Pandey को बदनाम करने की कोशिश किया है ना, वो सरासर निंदनीय है। और आज आप नंबर वन हो, पहले से ही आप नंबर वन हो pawan singh, हम्म, और उसके बाद ये चीजें, ऐसी घटना, ऐसी चीजें, हरकत आप करोगे, क्या आप साबित करना चाहते हो कि आपके खिलाफ कोई ना जाए, आपको सिर्फ भगवान बना के रखे। आपकी भी कई सारी गलतियां हैं, भोजपुरी इंडस्ट्री के तमाम लोग जानते हैं जो कैमरे के पीछे हैं। बहुत सारी घटनाएं ऐसी हैं जो कि अगर सामने आ जाए तो वो इधर से उधर हो जाएगी। बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन क्या जो पॉजिटिव बोलेगा वही आप, आपकी नजरों में है, निगेटिव बोलेगा वो नजरों में नहीं है। अरे ज्यादा प्रॉब्लम थी तो कहां आप उसको लीगल बातें करते ना सर, लीगल आप ले लेते, आपकी भी सम्मान रहता और आपको तो दिल से सम्मान करते। भोजपुरी इंडस्ट्री की फैंस विवाद होता रहता है, गाने की कंट्रोवर्सी चलो समझ में आता है, गाने की कंट्रोवर्सी होता है, स्टार के साथ कंट्रोवर्सी शूट करता है, स्टारों के साथ कंट्रोवर्सी शूट करता है क्योंकि उनके स्टार स्टारडम को बरकरार रखता है। लेकिन ऐसा कंट्रोवर्सी एक यूट्यूबर को, एक मामूली सा तुच्छ यूट्यूबर आपको कुछ बोलता है तो आप उस पर इस तरीके से आप अपने टीम मेंबर से कराते हैं, तो आप गुंडई पे उतर गए। आप किसी को जीने मत दीजिए। आज मैं ये बात बोल रहा हूं, कल आप मुझे मरवाएंगे, हो सके, क्योंकि मैंने आपको आईना दिखाने की कोशिश किया हूं कि मसीहा बन के एक Vishal Singh ही थे जो धरती पे आए और उस लड़की की इज्जत लूटने से बताए, और इस तरीके से शर्टलेस करके आप उसको सॉरी बुलवा रहे। साफ वीडियो में दिख रहा है कि चार पांच लड़के कैंप रूम में घुसे हुए हैं। क्या पवन भैया, आपके गाने बहुत पसंद आते हैं, बहुत अच्छा लगता है कि आप एक्टिव हुए हैं, इंडस्ट्री में मजा आ रहा है, लोग गाने सुन रहे हैं। आप नंबर वन पहले भी थे, आज भी हैं और आगे भी रहेंगे, लेकिन जब जवानी रहेगी तब तक ही रहेंगे, बुढ़ापे में नहीं रहेंगे। जिस तरीके से गुड्डू रंगीला डायमंड स्टार कहे जाते थे, लगातार टी सीरीज में जितना हिट गाने दिए ना आपने नहीं दिए अभी तक। डायमंड स्टार यदि किसी गुलशन कुमार जी ने अगर किसी को नाम दिया है वो तो गुड-, गुड्डू रंगीला जी को दिया गया है। आपके पास वो खिताब नहीं है। आज अपने आप को खुद से खिताब दे दीजिए, पर क्या फायदा। आपका इतना बड़ा गाना है जो वो गुड्डू रंगीला का गाना है, क्या का सुपरस्टार। आज वो गुड्डू रंगीला कहां है?
जब तक आपके गले में सरस्वती विराजमान है तब तक आप सुपरस्टार हैं, हम मानते हैं, लेकिन इस तरीके से। और आपके Vishal Singh कहेंगे कि भाई बोल भोजपुरी का सलमान खान कौन है? अरे सलमान खान एक है, एक है, सिर्फ वो एक है, वो बॉलीवुड में है। वहां आप गए थे, एक गाना गाए थे मेरे रस के कमर, कैसा गाना गाए थे आपको पता ही होगा, किस तरीके से रिएक्शन मिला था आपको, बॉलीवुड में चले थे आप। आप भोजपुरी के धरोहर हैं, आप भोजपुरी में सम्मान पाइए, बॉलीवुड वालों से क्यों उंगली कर रहे हैं? Mahesh Pandey सही नहीं है, कहीं से भी सही नहीं। उसने इतनी गंध किया है, उसने इतना गंध किया है, उसने भी किया है, लेकिन वो सम्मान सही, वो चीजें नहीं है कि आप इस तरीके से आप लीगल कर देते। खेसारी जी के टीम मेंबर ने जिस तरीके से उस लड़के के साथ किया था, जब थप्पड़ मारा गया था तब भी मैंने विरोध किया था कि ये गलत है, गलत है जो गलत है। आप दोनों भाई भाई एक रहो हो जाओगे, खेसारी और पवन जी आप दोनों ही बात करने लगे हो, क्या हमें पता नहीं होता है क्या? और आज आप यूट्यूबर को यूट्यूबर को लड़वा दे रहे हो, क्या मैसेज जा रहा है? इसीलिए हाथ जोड़ के नम्र निवेदन है pawan singh जी कि आप ऐसे ऐसे टीम मेंबर जैसे जो कहते हैं ना बिना सर बिना पैर, जहां पे वो है बंदा वहां पे वो कुछ बना या फिर नहीं बना, कितने सीरियल हैं, क्या है क्या करता नहीं पता, पर यहां पे आपकी इज्जत आके जरूर इज्जत में जो है ना चार चांद जरूर लगा दिया गया है। आपकी जो शोहरत है ना उसको बढ़ाने का काम बखूबी किया गया है। तो आप खुद एक सुपरस्टार हैं, आप समझते हैं। और इत्तेफाक बर्ड तो भैया आज इत्तेफाक बर्ड सिर्फ और सिर्फ Vishal Singh के पास जाता है, उस अबला नारी के पास जाता है। फ्यूचर में आज ना कल मेरी मुलाकात होगी उस अभिनेत्री से, तो मैं जरूर कहूंगा इत्तेफाक आप ही के पास है मैडम, और इत्तेफाक आप ही के पास है। फिलहाल क्या सोचते हैं, कितना pawan singh सही है और कितना pawan singh गलत है, उनके टीम मेंबर कितने सही हैं, क्या pawan singh का वाकई में ही अब बाहुबली बनने का इरादा है, क्या सोचते हैं आप? नीचे comment बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।